हाय, कैसे हो? दोस्तों, मैं हूँ आपका अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA। केम छो मजा में छो? चलो बताता हूँ। आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि, और अगर ये मेरी बात भारत सरकार सुन रही हो तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। हालाँकि ऐसा नहीं है कि उन्होंने नहीं सोचा होगा, बड़े-बड़े ज्ञान ज्ञानी लोग मौजूद हैं इंडिया में और बड़े-बड़े ज्ञानी लोग जो चला रहे हैं उनको भी इस बात का पता होगा। लेकिन हालाँकि ये बात मैंने आज से छः महीने पहले भी बोली थी और मैं अपने एग्जाम्पल से भी आप लोगों को बताना चाहता हूँ कुछ कि हमारे देश में वैक्सीन की कमी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। दिल्ली ने बोल दिया जी हमारे पास तो एक दिन की कोवैक्सीन बची है, छः दिन की कोविशील्ड बची है, अब जो उखाड़ना उखाड़ लो। कुल मिला के मेरा आज टॉपिक ये है कि अगर आपको कोविड हो जाता है तो आपको वैक्सीन कब लगवानी चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। बहुत सारा कन्फ्यूज़न भी है, लोगों को ये भी नहीं पता कि कोविड होने के बाद वैक्सीन कब लगवानी चाहिए। मेरी एक राय है कि अगर कोविड हो जाता है आपको तीन महीने से पहले वैक्सीन नहीं लगवानी चाहिए। उसका रीज़न ये है, और आप तीन से छः महीने भी वेट कर सकते हैं। उसका रीज़न ये है कि आपके अंदर नेचुरल इम्यूनिटी बन जाती है, आपके अंदर एंटीबॉडी बन जाती हैं। जब आपकी अपनी इम्यूनिटी बन चुकी है तो हम क्यों पंगा लें वैक्सीन लगवाने का, ठीक है। हम थोड़ा वेट कर सकते हैं। वेट करना इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि हमें वेट, उसका रीज़न ये है कि वेट इसलिए करना चाहिए, एक तो कि नेचुरल इम्यूनिटी बन गई है, दूसरा हमारे ये देश में वैक्सीन की अभी कमी है, तो क्यों ना हम उन लोगों को मौका दें जिनके अंदर इम्यूनिटी नहीं बनी है, जो हाई रिस्क वाले पेशेंट्स हैं, चाहे वो यंग पेशेंट हों, चाहे वो, मतलब कुल मिला के हमें दूसरों को मौका देना चाहिए। हमारे अंदर इम्यूनिटी बन चुकी है और आप लोगों से बोलूँगा कि आप तीन से छः महीने में अगर देखना चाहते हैं, कोविड हो के तीन से छः महीने हो गए हैं और आप देखना चाहते हैं कि मेरे अंदर एंटीबॉडी बनी है नहीं बनी है, तो कोविड आईजीजी एंटीबॉडी करा के देख लें। अगर वो अच्छी खासी बनी हुई है, दस से बीस गुना, तीस गुना, चालीस गुना, पचास गुना बनी हुई हैं, तो आप चैन की बंसी थोड़े दिनों के लिए बचा सकते हैं। और ये भी हो सकता है कि आप, हो सकता है कि आप किसी ऐसी वैक्सीन का वेट कर रहे हो कि जो आपको लगता हो कि वो आ जाए तो मैं वो लगवा लूँगा। तो एक तरह से ब्लेसिंग इन डिस्गाइज आप बोल सकते हो कि अगर आपको कोविड हुआ और कुछ नहीं हुआ तो आपके पास समय है, आपके पास छः महीने तीन महीने का समय है। और दूसरा, ये मौका किसी और को भी दे सकते हैं क्योंकि वैक्सीन की कमी भी है। ये भी एक सच है कि वैक्सीन की कमी है, तो हमें मौका देना चाहिए। और सरकार ने भी ये बोला है, हालाँकि ऑफिशियली अभी नहीं आया, हो सकता है आ जाए, कि कोविड होने के छः महीने बाद वैक्सीन लगवानी चाहिए। ये भी खबरें उठ आई हैं, मैंने पढ़ा है कहीं पर कि शायद ऐसा भी कोई स्टेटमेंट आ जाए आ, सरकार द्वारा कि छः महीने बाद वैक्सीन लगवाओ कोविड होने के। और मेरे, आ, मुझे कोविड हुआ था शायद अक्टूबर नवंबर के आसपास, तो एग्जैक्ट मुझे भी याद नहीं, शायद तीस अक्टूबर के आसपास हुआ था। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल में ऑलमोस्ट सात महीने आठ महीने हो चुके हैं। और मैंने आपसे करीब डेढ़ दो महीने पहले अपना कोविड एंटीबॉडी टेस्ट करा के देखा तो मेरी अच्छी खासी एंटीबॉडी बनी हुई थी, तो मैंने वैक्सीन अभी तक नहीं लगवाई है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आपने वैक्सीन क्यों नहीं लगवाई, क्योंकि मेरी वैक्सीन, देखो वैक्सीन का काम क्या है, इम्यूनिटी बनाना। और अगर मेरे अंदर नेचुरल इम्यूनिटी बनी हुई है तो मैं क्यों पंगे लूँ? हाँ, मैं दो महीने बाद, तीन महीने बाद फिर एंटीबॉडी टेस्ट करा के देखूँगा। अगर मुझे लगेगा मेरी एंटीबॉडी ख़त्म हो चुकी है तो मैं शायद वैक्सीन लगवा लूँगा। और लेकिन ये भी बताया जाता है कि नेचुरल इम्यूनिटी का मतलब खाली एंटीबॉडी सही नहीं होता, हमारी टी सेल इम्यूनिटी भी होती है, जो कि इन्फेक्शन होने पे अगर एंटीबॉडी आपकी ख़त्म हो भी जाती है तो T cell immunity, B cell immunity काम करती है। जब भी आपको कोई इन्फेक्शन होता है तो वो अटैक करती है। टी हेल्पर सेल होती हैं, टी किलर सेल होती हैं, तो वो इम्यूनिटी भी एक होती है जो बॉडी की इम्यूनिटी एक ब्लू प्रिंट बना चुकी होती है कि जैसे ही वायरस अटैक करेगा तो वो उसके खिलाफ बॉडी की इम्यून सिस्टम लड़ना शुरू कर देता है। तो इसीलिए नेचुरल इम्यूनिटी भी कोई कम अच्छी इम्यूनिटी नहीं है, बहुत अच्छी है, मैं <laughs> कम अच्छी नहीं कह रहा हूँ, मतलब बहुत अच्छा है नेचुरल इम्यूनिटी का बन जाना। और इसी नेचुरल इम्यूनिटी के बल पे ही शायद हार्ड इम्यूनिटी आएगी, क्योंकि वैक्सीन लगने में अभी एक साल लग जाना है, कम से कम एक साल, आप सोचिए। तो हार्ड इम्यूनिटी बनने में और ज़्यादातर लोगों को वैसे ये इन्फेक्शन हो ही चुका है, जहाँ तक मुझे लगता है साठ सत्तर प्रतिशत लोगों को इन्फेक्शन हो चुका होगा इंडिया में। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि वैक्सीन आप लगवाएं, ये आपका अपना एक सोच है, अधिकार है। सरकार ने हालांकि अभी तक ऐसा कोई रूल नहीं निकाला कि कितने महीने बाद लगवानी चाहिए, पर मेरे हिसाब से तीन महीने से पहले तो नहीं लगवानी चाहिए, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि एटलीस्ट तीन महीने तक तो आपकी एंटीबॉडी बनी रहती हैं। और जो लोग एंटीबॉडी पे विश्वास करते हैं कि एंटीबॉडी बन गई तो सब कुछ बन गया, एंटीबॉडी चलेगी तो सब कुछ चला गया, नेचुरल इम्यूनिटी खाली एंटीबॉडी ही नहीं होती, टी सेल इम्यूनिटी भी होती है। तो जीता जाता एग्जाम्पल मैं बैठा हूँ, पर मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैंने नहीं लगवाई तो आप भी ना लगवाइए, बिल्कुल लगवाएं। जो लोग हाई रिस्क वाले हैं, जो लोगों को एज ज़्यादा है, जो लोगों को कोमॉर्बिड कंडीशन है, तो उन लोगों को ज़रूर लगवानी चाहिए वैक्सीन। लेकिन वही बात है कि वैक्सीन लगवाने के बाद भी इम्यूनिटी कितने दिन तक रहेगी, वो लोग क्लेम करते हैं छः से आठ महीने तक इम्यूनिटी रहती है। उसके बाद शायद बूस्टर डोज लगवानी पड़ेगी, क्या करना पड़ेगी ये तो टाइम बताएगा, आने वाला वक्त बताएगा। और तो मेरा सिर्फ एक कहने का एक ही था कि अगर आपको कोविड हो गया है तो आप तीन महीने तक वेट कर सकते हैं और अपना कोविड आईजीजी एंटीबॉडी बीच बीच में करा के देख सकते हैं। अगर एंटीबॉडी बनी हुई है तो काफ़ी हद तक आप सेफ हैं। हंड्रेड परसेंट तो मैं तब भी नहीं कहता हूँ एंटीबॉडी बनने के बाद भी, ठीक है। मैंने देखा है कुछ लोगों के एंटीबॉडी बनी होने के बाद भी इन्फेक्शन हो गया, वैक्सीन लगने के बाद भी इन्फेक्शन हो गया, उसके बाद सीरियस भी हो गए। आपके सामने कई एग्जाम्पल हैं जो वैक्सीन लगने के बाद कई डॉक्टर्स की डेथ हुई है। तो कुल मिला के कहानी यही है कि कुछ ना होने से कुछ होने का होना बेटर है। तो वैक्सीन लगवाएं, लेकिन मेरे ख्याल से कोविड होने के तीन महीने बाद, उससे पहले शायद ना लगवाएं। और ये भी देखा कि कोविड होने में और वैक्सीन में कुछ इम्यूनिटी का आपस में भी लोचा हो जाता है। अगर आपको कोविड हुआ हुआ है और उसके आप तुरंत बाद वैक्सीन लगवाते हैं तो कोविड जो नेचुरल इम्यूनिटी होती है, उधर से कोविड का इन्फेक्शन होता है, उधर से वैक्सीन लगवा ली तो आपस में पता नहीं क्या क्या कौन कौन सा युद्ध आपस में हो रहा हो रहा था सबका। तो कुल मिला के सारे ये है, अगर कोविड हो गया तो तीन महीने बाद एंटी वैक्सीन लगवाएंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा और दूसरों को भी हम मौका देंगे जिनको ज़्यादा ज़रूरत है, पहले उनको मिलनी चाहिए वैक्सीन। और ऐसा एक रूल भारत सरकार को ले आना चाहिए जिससे कि वैक्सीन की कमी पूरी हो जाए। Thank you very much. आपका अपना DR NAVNEET KALRA।
जो भी बोलता हूँ ना, सच बोलता हूँ, सच के सिवा कुछ नहीं बोलता हूँ। गीता पे हाथ रख के खाता हूँ। गीता नज़र नहीं आ रही है, लेकिन अभी मैं काम कर दिया भाई। <laughs> हमारे मेड का नाम भी गीता ही है, क्या बोलूँ, उसके सिर पे हाथ रख के तो नहीं कसम खा सकता ना। है छिछोरा जोक, घटिया जोक, जोक पे जोक, अपने आप में जोक है ये doctor Navneet Kalra. Thank you very much. आपका अपना जैसा भी हूँ आपका अपना हूँ, मुन्ना भाई एमबीबीएस, मुन्ना भाई एमबीबीएस, मुन्ना भाई एमबीबीएस, एमबीबीएस नहीं हूँ, एमबीबीएस एमडी मेडिसिन हूँ। Thank you, bye.